हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड ने नौवीं और ग्यारहवीं के छात्रों के लिए आज datesheet जारी कर दी है वार्षिक परीक्षा के लिए। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, date sheet theory papers for class 9th, ये नौवीं कक्षा की है। इसके बाद मैं आपको ग्यारहवीं कक्षा की datesheet दिखाऊंगा। एनुअल एग्जामिनेशन यानी कि वार्षिक परीक्षा 2024 17 तारीख से नौवीं कक्षा के पेपर स्टार्ट हो जाएंगे और टाइम जो है एग्ज़ाम का वो है सुबह साढ़े आठ बजे से लेके साढ़े ग्यारह बजे तक। और पहला पेपर है 17 तारीख को, 17 फरवरी को आप टाइम देख सकते हैं साढ़े आठ से साढ़े ग्यारह बजे तक है। और इंग्लिश विषय का पहला पेपर है 17 तारीख को। उसके बाद है 20 तारीख को पेपर, 20 फरवरी को सोशल साइंस का यानी कि एसएस का पेपर है। उसके बाद 22 फरवरी को एग्ज़ाम है हिंदी का। उसके बाद है 27 फरवरी को, 27 फरवरी को नौवीं कक्षा का मैथ का एग्ज़ाम है। 1 मार्च को एग्ज़ाम है साइंस का और 2 मार्च को एग्ज़ाम है Sanskrit, Urdu, drawing, agriculture, home science, computer science, physical and, and health education, music, Hindustani, animal husbandry, dance, retail, private security, automotive, IT and ITES, यानी कि इन सभी सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है। उसके बाद है 5 मार्च को, 5 मार्च को है पंजाबी का और I T E, I T and I T E S का। उसके बाद 6 तारीख को एग्ज़ाम है संस्कृत साहित्य दोनों ही, और फिर 7 तारीख को है संस्कृत व्याकरण का। तो ये थी नौवीं की datesheet. अब मैं आपको ग्यारहवीं की datesheet दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, date sheet theory papers for classes 11th annual examination 2024, 15 से एग्ज़ाम स्टार्ट है। ग्यारहवीं के जो एग्ज़ाम है वो 15 तारीख से स्टार्ट, स्टार्ट है, यानी कि 15 फरवरी से, और टाइम सेम है। पहला पेपर है 15 फरवरी को हिंदी का, उसके बाद है 17 तारीख को फाइन आर्ट का, उसके बाद है 19 तारीख को फिजिक्स का और इकोनॉमिक्स का, उसके बाद 20 तारीख को है होम साइंस का, 21 तारीख को है इंग्लिश का, उसके बाद 22 तारीख को है ज्योग्राफी का और 23 तारीख को है एग्रीकल्चर का और साइकोलॉजी का। उसके बाद 26 तारीख को यानी कि 26 फरवरी, फरवरी को है फिजिकल एजुकेशन का, 27 फरवरी को है अकाउंटेंसी का, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का और केमिस्ट्री का। उसके बाद 28 फरवरी को है पंजाबी, संस्कृत, उर्दू, बायोटेक्नोलॉजी।
उसके बाद है उनतीस फरवरी को, उनतीस फरवरी को एग्ज़ाम है हिस्ट्री का, बिजनेस स्टडीज़ का और बायोलॉजी का। उसके बाद एक मार्च को सोशोलॉजी और इंटरप्रेन्योरशिप। उसके बाद है दो मार्च को एग्ज़ाम है पॉलिटिकल साइंस का, चार तारीख को है फिर चार मार्च को रिटेल का, automotive, IT and ITES, health care, physical education, beauty and wellness, tourism and hospitality, agriculture, उसके अलावा बाकी इन सभी सब्जेक्ट्स का। उसके बाद है पाँच मार्च को मैथ का पेपर है, छः मार्च को पेपर है मिलिट्री साइंस का और डांस का। उसके बाद सात मार्च को पेपर है, सात मार्च को पेपर है कंप्यूटर साइंस का, IT and ITES का। उसके बाद इलेवेंथ मार्च को है म्यूजिक हिंदुस्तानी और फिलोसफी का। उसके बाद है बारह मार्च को, बारह मार्च को एग्ज़ाम है संस्कृत व्याकरण का। उसके बाद है तेरह मार्च को, तेरह मार्च को संस्कृत व्याकरण का है, पार्ट टू है ये। और चौदह मार्च को है संस्कृत साहित्य वेद सिद्धांत।